हलो आप्रिवन आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सरदियों में खास तोर पर खाने जाने वाली गुड़ पापड़ी या फिर सूखड़ी की रेसिपी और यह गुजराती रेसिपी है और सरदियों के लिए खास रेसिपी है गुड़ पापड़ी स्वादिस्ट होने के साथ स इसके अंदर हमने जगौन और सॉंट पाउडर तथा गुड का यूज किया है ये सारी चीजें हेल्थ के लिए बहुती ज़्यादा बैनी कुश्य है तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमने एक प्लेट या ट्रे ले लिए है जिसके अंदर हम गुड पाप्री को सेट करेंगे तो सबसे पहले हम इसे घी से ग्रीज करके रख लेते हैं ताकि जब इसका मिक्स्चर बन जाए तो हम इसे फटावट से सेट कर सकें तब से पहले हम gas burner पर एक मोटे तले की कड़ाई चड़ा देते हैं और उसके अंदर एक कप melted घी डाल देंगे घी melt करके इसलिए लेना चाहिए ताकि नाप का पता चल सके और इसके अंदर हम डेड़ कप आटा डाल देंगे यहाँ पर नाप से देखेंगे तो यह 250 ग्राम आटा है और इस तरह से जब हमने कप से नापा तो यह डेड़ कप के आसपास था तो आप नाप का ध्यान रखें जितना आपने आटा लिया है उतना ही इस recipe में हमें good भी चाहिए और उतना ही घी चाहिए तो अभी हमने एक कप घी डाला है और जरूत के हिसाब से हम इसमें थोड़ा थोड़ा घी और डाल देंगे हम जो नॉर्मल चपाती बनाने के लिए आटा इस्तिमाल करते हैं यह वही गेहूं का आटा है और आप चाहें तो इसके अंदर आदा आटा और आदा दरदरा आटा भी डाल सकते हैं यह आपकी चोईस है और नाप से देखेंगे तो एक पाव आटा एक पाव घी और एक पाव गुड इस recipe के लिए sufficient होता है और traditionally यह सिर्फ इन तीन चीज़ों को मिला कर ही बनाया जाता है लेकिन आगे हम इसमें कुछ और चीज़ें भी डालेंगे और वो सब डालना optional है आप डालें चाहें ना डालें इस तरह से medium या low flame पर हम आटे को भूनते जाएंगे और जैसे जैसे आटा भूनता जाएगा इसमें घी release होता जाएगा तो शुरू में हमें लगेगा कि यह सुखा सुखा है लेकिन कोई tension नहीं देरे देरे यह घी release करता जाएगा आटा जैसे ही हलका हलका brown हो जाएगा और उसके अंदर सौंदी सी महक शिरू हो जाएगी तो उस stage पर हम यहाँ पर कुटा हुआ गौन्द डाल देंगे आप गौन्द का powder भी ले सकते हैं और चाहें तो इसके बड़े बड़े टुकडे भी डाल सकते हैं लेकिन अगर आप बड़े टुकडे डालना चाहते हैं तो गौन्द को अलग से घी में फ्राई करके डालें और इस तरह से अगर powder form में डालेंगे तो आटे को भूनते वक्त इसमें डालें इस तरह का बारिक कोटा हुआ गौन्द आटे के साथ आसानी से भून जाता है और काम आसान हो जाता है और आटा पूरी तरह से भूरा सा हो गया है यानि कि ये सुनेरा ब्राउन हो चुका है और आटा भून चुका है और इसके साथ ही साथ गौन भी भून चुका है और यह पॉपकॉर्ण की तरह पॉप अप भी हो रहा है यहाँ पर सरदियों में गौन खाने के बहुत फायदे होता है यह हड़ियों के लिए तो बहुत ही हल्दी होता ही है साथ ही यह हमारे पाचन को भी मजबूत बनाता है और अब इसके अंदर हमने एक पेश्पून सौंट पाउडर डाल लिया है सौंट पाउडर भी सरदियों के लिए बेहदी फायदे बन है और यह सरदिय जुकाम में भी राहत देता है और साथ ही साथ यह भी पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि सरदियों में पाचन तंत्र कमजोर हो जाता है तो इस तरह की चीज़े हमें खानी चाहिए सौंट और गौन डालना ओप्शिनल है लेकिन यह डालोगे तो यह बहुत ही हेल्दी हो जाएगा और इसके अलावा अगर आप और भी कोई अच्छदी डालना चाहे तो वो भी डाल सकते है और जब यह आटा पूरी तरह से भून चुका है तो इसके अंदर हम डेड़ कप यानि कि पाओ भर गौड इसके अंदर बारिक कोट कर डाल लेंगे और गौड को बहुत ही बारिक कोट कर डालना है ताकि यह आसानी से मेल्ट हो सके और स्लो फ्लेम पर हम गौड को मेल्ट करेंगे तो आटे के साथ दीरे दीरे चलाते हुए इसे हम melt करते जाएंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक की good पूरी तरह से melt नहीं हो जाता आटे में good डालने के बाद आपको alert रहना है कि यह जैसे ही melt हो जाता है तो इसे फटाफट से ट्रे में सेट होने के लिए रख लेंगे क्योंकि यहाँ पर अगर इसे हमने बहुत ज़्यादा पका लिया तो यह सेट नहीं होगा तो जैसे ही good melt हो गया हमने इसे फटाफट से पहले से grease कीवी ट्रे में डाल दिया है और इसे सेट होने के लिए डाल दिया और इसे उपर से spatula की help से evenly सेट कर लेंगे ताकि इसके उपर थोड़ा घी भी आ जाए और यह अच्छी तरह से सेट हो सके क्योंकि यह अगर ठंडा हो गया तो फिर यह सेट नहीं होगा इसलिए गर्मा गर्म में ही हमें यह सारा काम कर लेना है इसके उपर हमने थोड़ी खसकस पिंकल कर लिये है और इसके साथी खर्बूजे के बीज भी हमने इसके उपर डाल लिये हैं आप इसे प्लेन भी खा सकते हैं और या आपके चाहें तो अपने मन पसंद ड्राइ फ्रूट से इसके उपर गार्निशिंग कर सकते हैं और अब गर्मा गर्म में ही इसके उपर हम कट लगा लेंगे जितनी बड़ी या छोटी साइज के हमें इसके पीसिज रखने हैं हम उसे साब से चाको की हेल्फ से कट लगा लेंगे क्योंकि यह ठंडा हो गया तो फिर यह कटेगा नहीं और विखर जाएगा अब इसे कंप्लेटली ठंडा होने के लिए साइड में रख लेते हैं और लगबग आदा या एक गंटा लग जाएगा इसे ठंडा होने में और फिर हम इसे चेक कर लेंगे आदे गंटे बाद हमने इसे चेक किया तो यह अच्छी तरह से ठंडा हो चुका था और इसके उपर जो हमने कट लगाए थे उन्हें एक बार फिर से repeat कर लेंगे क्योंकि ये set हो चुका है तो एक बार उन्हीं कट के उपर वापिस से कट लगा लेंगे ताकि ये आराम से कट सके और फिर इसे एक फ्लेट में निकाल लेंगे तो देखा आपने बड़ी आसानी से हमने गुजराती गुड़ पापड़ी या सुक्री बना कर त्यार कर ली है और दिखने में ये जितनी स्वादिश्ट लग रही है उतनी ही ज़्यादा ये हैल्दी भी है और जब आप ये रेसिपी बनाना सीखी चुके हैं तो फटाफट से इसे जरूर ट्राइ करें और आप भी इस रेसिपी का आनंद उठाएए और साथ इसाथ अपनी फैमिली को भी खिलाएए और इस रेसिपी वीडियो को देर सारा शेयर और लाइक करना बिल्कुल न भूलें और इसी तरह की मज़िदार रेसिपी जानने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए